नमस्कार, bihar tak देख रहे हैं आप और मेरा नाम है प्रेरणा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उस राज्यसभा सीट की जो रामविलास पासवान के देहांत के बाद खाली हो गई। अब उसको लेकर मतदान होने हैं। ये मतदान 14 दिसंबर को होगा, लेकिन उसके पहले जो तमाम कयास हैं कि आखिर कौन राज्यसभा का सदस्य होगा, जो सीट खाली है उस पर किसका दावा है, बीजेपी किसे राज्यसभा भेजेगी और कौन रेस में आगे है और कौन पीछे, ये तमाम सवाल इससे जुड़े हैं। हाल ही में बिहार विधानसभा के चुनाव हुए हैं जो जो काफ़ी दिलचस्प था और अब ये राज्यसभा का उपचुनाव, तो इसको लेकर जब रामविलास पासवान का देहांत हुआ तब ljp ने इस सीट पर अपना दावा किया और प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखा है कि इस सीट पर उनकी पत्नी यानी रामविलास पासवान की पत्नी reena paswan को राज्यसभा भेजा जाना चाहिए रामविलास पासवान की जगह, यानी कि रामविलास पासवान की सीट अब उनकी पत्नी को ट्रांसफर हो जाना चाहिए। ये मांग ljp ने की है, लोक जनशक्ति पार्टी ने की है, जो बिहार में एनडीए के साथ नहीं है लेकिन केंद्र में एनडीए के साथ है। और आप जानते ही हैं chirag paswan की प्रधानमंत्री मोदी की तरफ काफ़ी नज़दीकियां, काफ़ी झुकाव है, तो इसको लेकर ljp ने ये डिमांड की है। लेकिन बीजेपी इस डिमांड को स्वीकारने के मूड में नहीं दिखाई दे रही है। असल में कयास लगाया जा रहा है, शुरू से ये कयास लगाया जा रहा है, जब से सुशील कुमार मोदी को डिप्टी सीएम का पद नहीं मिला तब से राजनीतिक महकमे में ये खबर थी कि सुशील मोदी को जानबूझकर बिहार मंत्रिमंडल में जगह नहीं दी गई है, क्योंकि केंद्र सरकार उन्हें केंद्र में लाना चाहती है, उन्हें राज्यसभा का सदस्य बनाना चाहती है और फिर मंत्री केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल करना चाहती है, यानी केंद्र सरकार उन्हें केंद्रीय मंत्री बनाना चाहती है। तो सुशील कुमार मोदी एक रेस में आगे दिखाई दे रहे हैं, राज्यसभा की टिकट उन्हें मिल सकती है। इसके अलावा सांसद रह चुके हैं शहनवाज हुसैन, बिहार से ही ताल्लुक़ रखते हैं, भागलपुर से सांसद चुने जाते थे। आ, वो भी काफ़ी समय से आ, क्योंकि आ, बीच मेन स्ट्रीम जो पॉलिटिक्स है बीजेपी की उससे उन्हें साइडलाइन कर दिया गया था, तो ये भी एक खबर आ रही है कि मुमकिन है कि शहनवाज हुसैन को भी राज्यसभा भेजा जा सकता है। ये जो सीट है इस पर सबसे आगे अभी सुशील मोदी, फिर शहनवाज हुसैन का नाम आगे बढ़ रहा है, क्योंकि शहनवाज हुसैन सांसद रह चुके हैं और काफ़ी समय से उन्हें कोई पद नहीं मिला है, कोई महत्वपूर्ण पद नहीं मिला है। बिहार चुनाव के दौरान वो दिखाई दे रहे थे लेकिन उन्हें कोई महत्वपूर्ण पद नहीं दिया गया था। ऐसे में अब ये सवाल भी उठने लगे हैं कि क्या राज्यसभा की जो सीट है जो तय माना जा रहा है कि बीजेपी के खाते में ही जाएगी, जिसका उपचुनाव होना है, उसको लेकर क्या बीजेपी सुशील कुमार मोदी को आगे भेजेगी या शहनवाज हुसैन की किस्मत चमकेगी, ये तमाम सवाल हैं। लेकिन अभी भी इसकी कोई पुष्टि नहीं हुई है, ये तमाम अटकलें हैं।
ऑप्शंस के तौर पर हमने इसे आपके सामने पेश किया। हालांकि इसकी पुष्टि अभी बीजेपी के किसी नेता की तरफ से नहीं की गई है। आ, कहा तो ये भी जा रहा है कि बीजेपी हो सकता है किसी नए चेहरे को भी उतार सकती है, किसी नए नए चेहरे पर भी अपना दाव चला सकती है या भरोसा दिखा सकती है। तो अगर राज्यसभा में कोई आपको नया चेहरा दिख जाए तो इस पर सवाल नहीं उठाइएगा, ना ही हैरान होइएगा, क्योंकि हो सकता है, ये मुमकिन है कि बीजेपी राज्यसभा में किसी नए चेहरे पर भी दाव चलाए। तो इसका क्या परिणाम होगा, राज्यसभा की सीट किसके हवाले जाएगी, कौन बनेगा राज्यसभा सदस्य, इसका चुनाव तो 14 दिसंबर को होगा, परिणाम 16 दिसंबर को आएंगे। इसके पहले नामांकन शुरू हो चुका है, नामांकन आज से ही शुरू हुआ है। हालांकि नामांकन प्रक्रिया में अभी किसने अपना नामांकन दाखिल किया है, आज किसी ने नहीं किया, इसलिए अभी तक कोई चेहरा भी सामने नहीं है। तो इंतजार करिए 16 दिसंबर का, तब ये पत्ता जो है खुलेगा कि आखिर कौन राज्यसभा तक पहुंचा, कौन बना राज्यसभा का अगला सदस्य। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। शुक्रिया।